Hello everyone, welcome back to my YouTube channel BusinessWorld. I hope guys all of you are fine, and so today we are going to start our video. It is about staffing and HRM. Guys, staffing क्या है ये हम लोगों ने सीखा। HRM कैसे रिलेटेड है Staffing से? देखो, Staffing का मेजर ऑब्जेक्टिव क्या होता है, राइट पर्सन को राइट प्लेस पे, राइट टाइम पे, राइट पोजीशन पर हम लोग प्लेस करें, राइट। अगर हम बात करते हैं HRM की, तो गाइज HRM होता है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। अगर मैं वर्ड की बात करूँ ह्यूमन रिसोर्स, तो ह्यूमन रिसोर्स कौन हो गए? मेरी ऑर्गेनाइजेशन के एम्प्लॉयज़, राइट। और मैनेजमेंट का मतलब क्या हो गया? उन्हें मैनेज करना। So guys, human resource management का मतलब है Staffing में आपने जिन एम्प्लॉयज़ को राइट टाइम, राइट प्लेस और राइट पोजीशन पर रिक्रूट किया, उन एम्प्लॉयज़ को मैनेज करना। HRM का मेनली काम क्या है? मैनेज करना एम्प्लॉयज़ को, राइट। नेक्स्ट हमारे पास आता है ऑर्गेनाइजेशन की, ऑर्गेनाइजेशन की एम्प्लॉय के रिगार्डिंग क्या-क्या नीड्स हैं, ठीक है, कितने एम्प्लॉयज़ चाहिए, कब चाहिए, इस चीज़ को देखना। नेक्स्ट हमारे पास आता है गाइज रिक्रूटमेंट करना, ठीक है, मतलब इंड्यूस करना लोगों को, कोई वेकेंट जॉब पोजीशन है तो उसके लिए कोई अप्लाई करे। सिलेक्शन करना, moreover training and development programs organise करना, ठीक है, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। नेक्स्ट हमारे पास आता है गाइज गवर्नमेंट के साथ रिलेशनशिप बिल्ड करके रखना, ये भी एक फंक्शन होता है HRM डिपार्टमेंट का। मोर ओवर जितने भी हमारे एम्प्लॉयज़ वर्क कर रहे हैं उन्हें क्या compensation दिया जाना चाहिए, कब दिया जाना चाहिए, ये चीज़ डिसाइड करना, राइट। सो गाइज HRM मतलब हमारे ह्यूमन रिसोर्स का मैनेजमेंट और कौन से ह्यूमन रिसोर्स जिसको हमने Staffing प्रोसेस के अंदर अपनी ऑर्गेनाइजेशन में रखा है, ये सब प्राइमर, प्राइमरीली हमारे फंक्शंस होते हैं HRM मतलब ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के अंदर हमारे पास ये सब चीज़ें आती हैं। एक्चुअली में गाइस जो हमारा ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का फंक्शन होता है ये करता कौन है? HRD, that is human resource development, हम ऑर्गेनाइजेशन कह सकते हैं या डिपार्टमेंट कह सकते हैं। ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट जो है हमारा वो इस फंक्शन को परफॉर्म करता है। गाइस जब हम बात कर रहे हैं HRM की, तो हमें पता है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट HRD कर रहा है, that is human resource department करता है। जब हम बात करते हैं ऑर्गेनाइजेशन की, हमारे पास टू टाइप की ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, big organisation and small organisation. जितनी भी बिग ऑर्गेनाइजेशन है गाइस, उन सभी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हमारे पास एक सेपरेट ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट होता है। बट जो स्मॉल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उसमें नेसेसरी नहीं है कि HRD डिपार्टमेंट होगा ही होगा, राइट। उसमें हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। अब whether it is a big organisation और whether it is a small organisation, डजेंट मैटर, अगर ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट है तो क्या होगा गाइज, जो Staffing प्रोसेस है ना उसमें ये वाले फाइव स्टेप्स आते हैं जिसको हम ऑलरेडी बड़ी डिटेल के अंदर ना कर चुके हैं। अगर आपको स्टिल वीडियो चाहिए descriptionbox में जाना, लिंक मिल जाएगा। अब हम बात करेंगे उस सिचुएशन की जहाँ पर चाहे वो बिग ऑर्गेनाइजेशन है चाहे स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन है, बट ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट अगर नहीं है तो वहाँ पर Staffing फंक्शंस क्या-क्या होंगे। तो गाइज एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जिसके अंदर एचआरडी प्रेजेंट नहीं होता, मतलब ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट नहीं होता है, वहाँ पर क्या होगा गाइज, उस ऑर्गेनाइजेशन में हम फाइव स्टेप्स ऑफ Staffing फंक्शन तो करेंगे ही करेंगे, राइट। जिसमें हम लोगों का सबसे पहले कौन सा स्टेप आएगा, estimating man power requirement, then recruitment आता है, देन सिलेक्शन आता है, देन ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट और प्लेसमेंट एंड ओरिएंटेशन। ये हम लोगों ने फाइव स्टेप्स पढ़े थे, बड़े सीक्वेंस के साथ हम लोगों ने पढ़े हैं। वीडियो अगेन वही descriptionbox में देख लेना। Other than that guys three functions हमें और करने होते हैं, मतलब वहाँ Staffing प्रोसेस हमारा एट स्टेप्स का बन जाता है। अगर मैं बात करूँ performance appraisal, गाइज अप्रेजल का मतलब क्या होता है? अप्रेजल का मतलब होता है, मैं एक तरीके से कह सकती हूँ असेसमेंट करना। असेसमेंट किसकी करेंगे? एम्प्लॉयज़ के वर्क की, राइट। किसके अगेंस्ट होती है? स्टैंडर्ड्स के अगेंस्ट होती है, राइट। सो गाइज अप्रेजल का मतलब है असेसमेंट करना, एंड जब उसको मैंने परफॉर्मेंस से लिंक कर दिया, मतलब मेरी ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉयज़ जो काम कर रहे हैं उसको देखना कि उन्होंने अच्छे से किया नहीं किया, टाइमली किया नहीं किया, एफिशिएंटली किया नहीं किया, तो ये सब हमारा performance appraisal के अंदर आता है। अब मैंने बोला कि जो भी एम्प्लॉयज़ हैं उनके वर्क को असेस किया जाएगा स्टैंडर्ड्स के अगेंस्ट, ठीक है। तो वो स्टैंडर्ड्स एम्प्लॉयज़ को पहले ही बता दिए जाते हैं। फॉर एग्जांपल मैं अपने एम्प्लॉयज़ को पहले ही बता दूँगी कि आपको वन वीक के अंदर टेन यूनिट्स मैन्युफैक्चर करके देनी है मुझे कार्डबोर्ड्स की। अब अगर उन्होंने वो नहीं करी, इसका मतलब उनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है, उससे ज़्यादा करी मतलब बेस्ट परफॉर्मेंस दी है, और अगर स्टैंडर्ड मीट कर रहे हैं तो भी उनकी बेस्ट परफॉर्मेंस है। तो स्टैंडर्ड्स हमेशा पहले ही एम्प्लॉयज़ को बता दिए जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है guys promotion and career planning. तो गाइस यहाँ पर अगर हमारे पास एचआरडी डिपार्टमेंट नहीं होता है तो हम Staffing प्रोसेस में ना promotion and career planning भी करते हैं। अब प्रमोशन क्या होता है? प्रमोशन का मतलब होता है कि मान लो आज मैं, अ, एज अ प्रिंसिपल वर्क कर रही हूँ किसी ऑर्गेनाइजेशन में, फिर मेरे को मैनेजर बना दिया गया। मतलब प्रमोशन का मतलब है जब आप किसी भी इंडिविजुअल पर्सन को एक हायर लेवल ऑफ जॉब देते हैं जहाँ पर उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी बढ़ जाती हैं, जहाँ उसकी अकाउंटेबिलिटी भी बढ़ जाती है, जहाँ पर उसकी पावर भी बढ़ जाती है, दैट इज़ अथॉरिटी भी बढ़ जाती है। गाइस करियर प्लानिंग क्या होता है? देखो यार, अब आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अगर एक एम्प्लॉय काम कर रहा है तो ऑब्वियसली आपकी कुछ ड्यूटीज़ बनती हैं आपके एम्प्लॉय के लिए। तो अगर मैं बात करूँ करियर प्लानिंग की, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये भी इंश्योर करेंगे कि जो हमारा एम्प्लॉय है उसको एक बेटर करियर मिले, ठीक है। तो उसके बेटर करियर के लिए हम उसे बेटर अपॉर्चुनिटीज़ भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर प्रोवाइड करवाएँगे। नेक्स्ट हमारे पास आता है गाइस compensation. compensation की अगर मैं बात करूँ तो compensation होती है हमारी सैलरी, राइट। अब गाइस देखो, ऑब्वियस सी बात है, कोई भी एम्प्लॉय जो है वो पैसे के लिए काम कर रहा है ऑर्गेनाइजेशन में। तो जब हम compensation की बात करते हैं तो हम बात कर रहे हैं सैलरी की। तो गाइस सैलरी हमारी जो है दो बेसिस पे प्रोवाइड करी जाती है। एक हमारे पास होती है टाइम बेस्ड, ठीक है, एक हमारे पास होती है वर्क बेस्ड। जब मैंने बात करी टाइम बेस्ड की, या तो मैं मंथली पे करूँगी अपने एम्प्लॉयज़ को, राइट, या फिर मैं अपने एम्प्लॉयज़ को वीकली पे करूँगी, ठीक है, या फिर मैं डेली बेसिस पे पे करूँगी। अब इसका बेस्ट एग्जांपल हम लेबर ले सकते हैं, ठीक है, जिनको डेली बेसिस पे पैसा दिया जाता है। अगर मैं वर्क बेस्ड की बात कर रही हूँ तो कितनी नंबर ऑफ यूनिट्स मैन्युफैक्चर हो रही हैं, ठीक है, उसके बेसिस पे जब मैं अपने एम्प्लॉयज़ को सैलरी दे रही हूँ तो मतलब मैं वर्क के बेसिस पर compensation दे रही हूँ। सो compensation का मतलब प्राइमरीली हमारा सैलरी होता है। सैलरी हम दो बेसिस पे देंगे, टाइम बेस पे देते हैं या फिर हम लोग वर्क बेस पे देते हैं। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन ऐसी नहीं है जो ओनली एंड ओनली या तो टाइम बेस्ड को यूज़ करे या वर्क बेस को यूज़ करे। मैक्सिमम ऑर्गेनाइजेशंस दोनों का मिक्स यूज़ करती हैं। मतलब वो क्या करेंगी कि ओके, हम तुम्हें ना ट्वेंटी थाउजेंड पे करेंगे मंथली, चाहे तुम जितनी नंबर ऑफ यूनिट्स मैन्युफैक्चर कर रहे हो, लेकिन हाँ अगर मान लो हमने तुम्हें टारगेट दे दिया कि तुम्हें वन थाउजेंड यूनिट मैन्युफैक्चर करके देनी है, और अगर तुमने मान लो फाइव हंड्रेड यूनिट मैन्युफैक्चर कर दी तो हम तुम्हें ट्वेंटी थाउजेंड तो देंगे ही देंगे, प्लस हम जो फाइव हंड्रेड यूनिट तुमने एक्स्ट्रा पे बनाई होंगी उसके अकॉर्डिंग भी हम तुम्हें मान लीजिए हंड्रेड रुपीज़ पर यूनिट हम तुम्हें एक्स्ट्रा पे करेंगे, right. So usually mixture use किया जाता है। सो गाइज अगर एच आर डी डिपार्टमेंट है आपकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर तो क्या होगा, फिर Staffing फंक्शन जो है उसमें फाइव स्टेप्स ही रहते हैं, बट अगर नहीं है तो हमारे पास ये थ्री स्टेप्स और एड ऑन हो जाते हैं। So hopefully guys staffing and HRM कैसे एक दूसरे से रिलेटेड है ये आपको क्लियर हो गया होगा। स्टिल अभी भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में मेंशन कर देना, I will clear your doubt. Bye bye everyone, now we will meet tomorrow.